जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है, उनके पीछे एक दिन पूरा काफिला होता है। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे 30 अक्टूबर के CURRENT AFFAIRS पर। देखिए आज की वीडियो में टोटल हम 10 CURRENT AFFAIRS पर डिस्कस करेंगे और साथ ही इनके स्पेशल फैक्ट को पूरे डिटेल में जानेंगे। और देखिए इस वीडियो के लास्ट में आपसे पाँच क्वेश्चन अपडेट पूछेंगे, तो आपको इन पांचों प्रश्नों के जवाब भी देने हैं। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान रखिए। और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज CURRENT AFFAIRS के PDF लिंक मिल जाएगी। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। और देखिए वीडियो को लाइक करके इसको सभी टेलीग्राम, व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप में शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि और भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख के इससे लाभ ले सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के CURRENT AFFAIRS को। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कल के CURRENT AFFAIRS में पूछे गए सभी क्वेश्चन अपडेट के सही उत्तरों की। देखिए कल क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न था कि हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में दीपावली के अवसर पर एक साथ पाँच दशमलव पाँच एक लाख दीप जलाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया गया। तो देखिए उत्तर प्रदेश का ये जिला आपका है अयोध्या। और दूसरा था कि हाल ही में विश्व BANK के अध्यक्ष 26 अक्टूबर को भारत की यात्रा पर आए थे, उनका क्या नाम है? तो देखिए वर्तमान में विश्व BANK के अध्यक्ष आपके हैं डेविड मलपास। और तीसरा था कि हाल ही में महाराष्ट्र के तटीय इलाकों में कौन सा चक्रवाती तूफान आया था? तो देखिए इस चक्रवाती तूफान का नाम है क्यार। और चौथा था कि हाल ही में किस हाई कोर्ट ने भीख मांगने को अपराध घोषित करना असंवैधानिक घोषित कर दिया है? तो देखिए ये हाई कोर्ट आपका है जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट। और पांचवा था कि हाल ही में किस देश ने भारतीय पर्यटकों और कारोबारियों को बिना वीज़ा के यात्रा करने की छूट दी है? तो देखिए ये देश आपका ब्राज़ील है। और इस न्यूज़ को और डिटेल में अगर आप जानना चाहते हैं तो आप परसों का वीडियो देख के रिवाइज कर लीजिएगा। और देखिए आज के CURRENT AFFAIRS का पहला प्रश्न है कि सुप्रीम कोर्ट के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में हाल ही में किसने शपथ ली या फिर किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए हाल ही में जो है सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश बने आपके जो है जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े। तो आपको नाम याद रखना है क्योंकि ये नाम सभी परीक्षाओं में पूछा जाएगा। और इस न्यूज़ को थोड़ा सा हम डिटेल में जानेंगे क्योंकि जो आपके जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े हैं इनसे संबंधित कई सारे प्रश्न एग्जाम में बनेंगे। देखिए सबसे पहले तो आपको यही याद रखना है कि जो आपके जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े हैं ये भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। और देखिए जो आपके जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े जी हैं तो इनकी नियुक्ति को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 29 अक्टूबर को जो है मंजूरी दी है। और जो आपके जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े हैं ये जो है इस पद पर रंजन गोगोई की जगह लेंगे, ठीक है। और देखिए जो आपके जस्टिस रंजन गोगोई हैं ये 3 अक्टूबर 2018 को भारत के छियालीसवें चीफ जस्टिस बने थे, ये आपको याद रखना है। और जो आपके जस्टिस रंजन गोगोई जी हैं ये जो है अब 17 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं, तो 17 नवंबर को ये रिटायर होंगे। फिर 18 नवंबर को जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े जो है ये भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश बन जाएंगे।
और जो आपके जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े हैं, ये 18 नवंबर को भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश पद की शपथ लेंगे और इनका जो कार्यकाल होगा ये 23 अप्रैल 2021 तक होगा और ये लगभग 18 महीने तक जो है अपने पद पर कार्य करेंगे, ठीक है। और देखिए जो आपके जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े हैं, इनके बारे में खास बात है कि ये किस राज्य से बिलोंग करते हैं। तो देखिए इनका जन्म जो है ये 24 अप्रैल 1956 को महाराष्ट्र के नागपुर में हुआ था, ठीक है। ये महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं। तो देखिए इस पेज का स्क्रीनशॉट लीजिए, जितने भी माइन्यूट जानकारियाँ हैं जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के बारे में पूछी जाती हैं एग्जाम में, वो मैंने सारी आपको बता दी हैं और बाकी यहाँ से सारे प्रश्न आपको जो है एग्जाम में मिल जाएंगे, ठीक है। और दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में रिजर्व BANK ऑफ इंडिया ने तमिलनाडु मर्केंटाइल BANK पर कितना जुर्माना लगाया है। तो देखिए जो आपका रिजर्व BANK ऑफ इंडिया इसने अभी हाल ही में तमिलनाडु मर्केंटाइल BANK पर जो है 35 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। और ये जुर्माना किस लिए लगाया गया है? देखिए जो आपका रिजर्व BANK है इसने धोखाधड़ी, वर्गीकरण और अधिसूचना के मानदंडों का उल्लंघन करने के लिए जो आपका तमिलनाडु मर्केंटाइल BANK है इस पर ये 35 लाख रुपए का जुर्माना लगाया हाल ही में। और देखिए तमिलनाडु मर्केंटाइल BANK के बारे में आप एक लाइन में रखिएगा कि इसका जो मुख्यालय है ये तमिलनाडु के थूथुकुडी में स्थित है। और देखिए तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस BANK ने Universal Sompo General Insurance Company Limited के सहयोग से उन्नत हेल्थ केयर प्लस बीमा पॉलिसी शुरू की है? तो देखिए ये BANK आपका है इंडियन ओवरसीज़ BANK. एक लाइन में इसको याद कर लीजिए कि जो आपका इंडियन ओवरसीज़ BANK है इसने अभी हाल ही में Universal Sompo General Insurance Company Limited के सहयोग से उन्नत हेल्थ केयर प्लस बीमा पॉलिसी जो है इसको शुरू की है। और जो आपका ये उन्नत हेल्थ केयर प्लस बीमा पॉलिसी है इसके बारे में विशेष बात क्या है, ये जो है एक सह ब्रांडेड बीमा योजना है जो कि विशेष रूप से जो आपका इंडियन ओवरसीज़ BANK है इसके ग्राहकों के लिए उपलब्ध होगा। और इसकी जो बीमा राशि होगी ये पचास हज़ार से लेकर पंद्रह लाख रुपए तक होगी। तो ये डिटेल्स आप याद कर लीजिए। और जो आपका इंडियन ओवरसीज़ BANK है इसके बारे में डिटेल्स जान लेते हैं और Universal Sompo General Insurance Company के बारे में जान लेते हैं। देखिए जो आपका इंडियन ओवरसीज़ BANK है इसके वर्तमान में मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं कर्णम शेखर। और इंडियन ओवरसीज़ BANK की स्थापना 10 फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस को की थी। इसका मुख्यालय आपका चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है। और जो आपका इंडियन ओवरसीज़ BANK है इसकी टैगलाइन है good people to grow with. और जो आपका Universal Sompo General Insurance Company है इसकी स्थापना 2007 में की गई थी। इसका मुख्यालय आपका जो है मुंबई इंडिया में स्थित है। चौथा प्रश्न है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बालिकाओं का सशक्तिकरण सुनिश्चित करने के उद्देश्य से कौन सा कौन सी योजना लॉन्च की है? तो देखिए जो आपके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री इनका नाम है योगी आदित्यनाथ और इन्होंने भी हाल ही में बालिकाओं का सशक्तिकरण सुनिश्चित करने के उद्देश्य से कन्या सुमंगल योजना शुरू की है। अगर एग्जाम में पूछा था कि कन्या सुमंगल योजना किस राज्य की योजना है तो ये जो है उत्तर प्रदेश राज्य की योजना है। और इस योजना की क्या खास बातें हैं, देखिए ये प्रश्न UPPSC के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यूपी की सारी परीक्षाओं, यूपी POLICE, यूपी के जितने भी एग्जाम है सबके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी सभी राज्यों के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट तो ये है ही।
देखिए आपको बता दूं जो आपका ये कन्या सुमंगल योजना है, ये जो है उत्तर प्रदेश राज्य में बालिकाओं का सशक्तिकरण सुनिश्चित करने के लिए जो है इसको लॉन्च किया गया है। और इस योजना के तहत जो है किसी भी परिवार में बालिका के जन्म पर प्रत्येक परिवार को जो है पंद्रह हज़ार रुपये प्रदान किए जाएंगे। और देखिए जो आपके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, ठीक है, तो इन्होंने जब इस योजना को लॉन्च किया उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में, तो इन्होंने इस अवसर पर जो आपका कन्या सुमंगल वेब पोर्टल है इसको भी लॉन्च किया। तो इस वेब पोर्टल पर जाके आप जो है इस योजना के बारे में डिटेल जान सकते हैं। बाकी उस पर कुछ नई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी, यही जानकारी मिलेगी कि अगर किसी भी परिवार में बालिका का जन्म होता है तो उस परिवार को पंद्रह हज़ार रुपये प्रदान किए जाएंगे, ठीक है। तो ये याद रखना है कन्या सुमंगल योजना के बारे में। और देखिए थोड़ा सा हम उत्तर प्रदेश के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम तो आपको पता ही चल गया, योगी आदित्यनाथ। और देखिए उत्तर प्रदेश की जो राज्यपाल, इनका नाम है आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, ठीक है। और पांचवा प्रश्न है कि भारत और फ्रांस के बीच में किस नाम से 31 अक्टूबर को संयुक्त सैन्य अभ्यास आरंभ किया जाएगा? तो देखिए 31 अक्टूबर 2019 को जो है शक्ति 2019 नामक एक सैन्य संयुक्त जो है सैन्य अभ्यास आरंभ किया जाएगा। कहाँ पर किया जाएगा ये डिटेल में जान लीजिए। देखिए भारत और फ्रांस के बीच का जो आपका संयुक्त सैन्य अभ्यास है इसका नाम है शक्ति, ठीक है। तो इसका जो 2019 का संस्करण है इसको शक्ति 2019 नाम दिया गया है और ये 31 अक्टूबर से 13 नवंबर 2019 तक चलेगा। और इस साल ये सैन्य अभ्यास जो है जो आपका राजस्थान का बीकानेर है, ठीक है, तो राजस्थान के बीकानेर के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में किया जाएगा, ठीक है। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपका ये सैन्य अभ्यास है शक्ति, तो ये जो है एक साल फ्रांस में होता है और फिर अगले साल जो है आपका भारत में होता है, यानी कि अल्टरनेट करके एक देश से दूसरे देश में होता है। तो पिछले साल ये फ्रांस में हुआ था और इस साल जो है ये आपके भारत में जो है भारत के राजस्थान राज्य के बीकानेर के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में होगा। कब से कब तक? 31 अक्टूबर से 13 नवंबर 2019 तक। तो ये डिटेल्स आपको याद रखना है। और एक खास बात और है, जो आपका ये सैन्य अभ्यास है भारत और फ्रांस के बीच का, जिसका नाम है शक्ति, ये जो है साल 2011 में शुरू हुआ था, इसको जरूर याद रखना है। और इससे भी खास बात है कि जो आपका ये 2019 का शक्ति 2019 नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास है भारत और फ्रांस के बीच का, तो इसमें जो है जो भारत का आपका सिख रेजिमेंट है भारतीय सेना का, तो सिख रेजिमेंट की सैन्य टुकड़ी जो है इस जो आपका ये शक्ति नामक सैन्य अभ्यास है इसमें जो है पार्टिसिपेट करेगी। और छठा प्रश्न है कि सेबेस्टियन पिनेरा किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो देखिए जो आपके सेबेस्टियन पिनेरा जी हैं ये चिली के राष्ट्रपति हैं और इनसे जुड़ी करंट न्यूज़ क्या है, क्यों ये चर्चा में है? देखिए हाल ही में जो चिली के राष्ट्रपति हैं सेबेस्टियन पिनेरा, इन्होंने चिली चिली देश की जो है पूरी कैबिनेट को जो है निलंबित कर दिया है और फिर वहाँ पर नई सरकार के गठन का जो है आदेश दिया है। देखिए वहाँ पे कुछ नियमों को लेकर जो है विरोध प्रदर्शन चल रहा था, पूरी जनता का आक्रोश था वहाँ पे, तो इसीलिए इसको देखते हुए जो आपके सेबेस्टियन पिनेरा जी हैं जो कि चिली के राष्ट्रपति हैं, इन्होंने कहा कि हम जो है चिली के पूरे कैबिनेट को जो है निलंबित करते हैं और फिर यहाँ पे जो है नई सरकार के गठन का आदेश देते हैं।
और सातवां प्रश्न है कि हाल ही में यूरोपियन यूनियन का कितने सदस्यों वाला एक प्रतिनिधिमंडल जम्मू कश्मीर की स्थिति का जायजा लेने के लिए भारत पहुंचा है? तो हाल ही में देखिए जो आपका यूरोपियन यूनियन है, ठीक है, तो इसके जो है 27 सदस्यों वाला एक प्रतिनिधिमंडल जम्मू कश्मीर की स्थिति का जायजा लेने के लिए भारत पहुंचा है। और ये सबसे पहले प्रधानमंत्री मोदी से मिला, फिर मोदी जी ने कहा कि जाइए आप घूम लीजिए, मैं आपको इजाज़त देता हूँ। तो जम्मू कश्मीर जो आपका राज्य है, ठीक है, यहाँ पर अनुच्छेद 370 को हटाए जाने के बाद पहली बार किसी विदेशी प्रतिनिधिमंडल को जो है यहाँ जाने की, यानी कि जम्मू कश्मीर जाने की इजाज़त जो है दी गई है। और देखिए आपको बता दूँ कि जो आपका ये प्रतिनिधिमंडल है ये सत्ताईस सदस्यों वाला, ठीक है, तो इसमें UK, France, Germany, Italy, Poland, check Republic और स्लोवाकिया जैसे देशों की पॉलिटिकल पार्टियों के जो सांसद वगैरह नेता वगैरह हैं, तो ये लोग शामिल हैं इसमें। तो इस बेसिक पॉइंट को आप याद रखेंगे। और अब हम बात कर लेते हैं यूरोपियन यूनियन यानी कि यूरोपीय संघ के बारे में, क्योंकि इसके बारे में बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए जो आपका यूरोपियन संघ यानी कि यूरोपियन यूनियन है, ये एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिक यूनियन है 28 सदस्य देशों का, ठीक है, इसके टोटल 28 मेंबर्स हैं। और इसका मुख्यालय आपका जो है ब्रुसेल्स बेल्जियम में स्थित है। और इसकी टोटल पॉपुलेशन यानी कि जो आपका टोटल यूरोपियन यूनियन है 28 देशों का, ठीक है, तो इनकी टोटल पॉपुलेशन आपका 2018 के आंकड़ों के अनुसार है इक्यावन दशमलव दो चार करोड़। ये आंकड़ा आपको याद रखना, ठीक है, ये एग्जाम में पूछा जाएगा। और आपको बता दूं कि जो आपका ये यूरोपियन यूनियन है, इसकी ऑफिशियल स्क्रिप्ट यानी कि इसका ऑफिशियल स्क्रिप्ट क्या है, लैटिन है, ग्रीक है और जो आपका सिरिलिक है, ठीक है, ये तीनों जो है इसके ऑफिशियल स्क्रिप्ट हैं यूरोपियन यूनियन के। और आठवां प्रश्न है कि हाल ही में किसे डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र आंतरिक सुरक्षा नियुक्त किया गया, यानी कि भारत का नया उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार आंतरिक सुरक्षा नियुक्त किया गया। तो देखिए इनका नाम है दत्ता पडसलगीकर। जो आपके दत्ता पडसलगीकर है, इनको अभी हाल ही में भारत का नया उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार आंतरिक सुरक्षा अपॉइंट किया गया है। देखिए जो भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, इनके ऊपर कई फिल्में बन चुकी हैं, इनका नाम है अजीत डोभाल, ठीक है, तो याद रखना है भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल जी हैं। ये प्रश्न एग्जाम में कई बार आ भी चुका है। और अभी हाल ही में जो भारत के उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार आंतरिक सुरक्षा नियुक्त किए गए, इनका क्या नाम है, दत्ता पडसलगीकर। देखिए जो आपके दत्ता पडसलगीकर हैं, ये महाराष्ट्र के पूर्व डीजीपी रह चुके हैं और इन्होंने मुंबई आतंकी हमला जो आपका छब्बीस ग्यारह का हुआ था, ठीक है, तो मुंबई आतंकी हमले समेत कई हाई प्रोफाइल मामलों की इन्होंने जांच की थी और उसमें इनको सफलता भी मिली। और इसके अलावा जो आपके दत्ता जी हैं, ये जो है एटीएस, रा और इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि आईबी में भी जो अपनी सेवाएं दे चुके हैं। तो दत्ता जी के बारे में ये डिटेल्स याद रखना, लेकिन आपको एक लाइन में दिमाग में फीड कर लेना है कि जो आपके दत्ता पडसलगीकर हैं, इनको अभी हाल ही में भारत का उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार आंतरिक सुरक्षा यानी कि डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र यानी कि एनएसए यानी कि डिप्टी एनएसए नियुक्त किया गया है, ठीक है।
और नौवां प्रश्न है कि 28 अक्टूबर को प्रधानमंत्री मोदी किस देश की दो दिवसीय यात्रा पर गए थे? तो देखिए 28 अक्टूबर को प्रधानमंत्री मोदी जो है ये सऊदी अरब की दो दिवसीय यात्रा पर गए थे सऊदी अरब में। और देखिए जो आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं यहाँ पे किस लिए गए थे? देखिए प्रधानमंत्री मोदी जो है ये सऊदी अरब में यहाँ पर जो है फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम में भाग लेने के लिए गए थे। और जो आपका ये फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम था, यहाँ पे इन्होंने क्या किया? देखिए इन्होंने इस सम्मेलन में भारत के लिए आगे क्या विषय पर एक सत्र को भी यहाँ पे संबोधित किया। तो ये डिटेल्स याद रखना है कि क्यों गए थे, कब गए थे और किस लिए गए थे, ठीक है। तो 28 अक्टूबर को गए थे सऊदी अरब और क्यों गए थे? फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव फोरम में भाग लेने के लिए। और यहाँ पर इन्होंने भारत के लिए आगे के विषय पर एक सत्र को संबोधित किया। और दसवां प्रश्न है कि अक्टूबर 2019 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद किन दो देशों की सात दिवसीय यात्रा पर थे? तो देखिए ये देश आपके हैं फिलीपींस और जापान, और इनकी यात्रा की क्या खास बात है ये भी जान लीजिए। देखिए जो आपके राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद हैं ये 17 से 21 अक्टूबर तक फिलीपींस के दौरे पर थे और 21 से 23 अक्टूबर तक जापान के दौरे पर थे। और देखिए इनकी यात्रा का जो मुख्य उद्देश्य था ये जापान और फिलीपींस दोनों देशों के साथ जो है द्विपक्षीय संबंधों को और मजबूत करना था। और अपनी यात्रा के पहले चरण में ये फिलीपींस पहुँचे थे और फिलीपींस की जो राजधानी है मनीला, तो वहाँ पर इन्होंने एक कॉलेज में महात्मा गांधी की एक प्रतिमा का अनावरण किया अपनी यात्रा के दौरान। और साथ ही अपनी जापान यात्रा के दौरान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जो जापान के नए सम्राट बने हैं नारुहितो, उनके राज्याभिषेक समारोह में जो इन्होंने हिस्सा लिया। तो ये खास बातें रही राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की इन दो देशों यानी कि फिलीपींस और जापान की यात्रा की। तो डेट याद रखना है 17 से 21 अक्टूबर तक फिलीपींस में रहे और फिर 21 से 23 अक्टूबर तक ये जापान की यात्रा पर गए थे। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS. हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन। देखिए आज क्वेश्चन का पहला प्रश्न है कि विश्व श्रव्य दृश्य विरासत दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में। और देखिए आपके लिए दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किसने वर्ल्ड डेफ टेनिस चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है? इसका आंसर बताइए। और तीसरा प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किसने Wisden India Almanack cricketer of the year का पुरस्कार जीता? इनका नाम बताइए कमेंट बॉक्स में। और आपके लिए चौथा प्रश्न है कि हाल ही में किसने अपने दूसरे कार्यकाल के लिए हरियाणा के चीफ मिनिस्टर के रूप में शपथ ली है? इनका नाम बताइए। और साथ ही हरियाणा के एक डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी अपॉइंट हुए इनके साथ में, तो उनका नाम भी आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। कल के वीडियो मैंने उनका नाम बताया था, अगर नहीं पता तो कल का वीडियो देख के उसको तुरंत रिवाइज कर लीजिए, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और देखिए पांचवा प्रश्न आपके लिए कि लद्दाख साहित्य महोत्सव का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? इसका आंसर बताइए।
देखिए, आप कल के वीडियो को देख के जरूर रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि कल के वीडियो मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS आपको बताए थे। तो इसी के साथ आज का CURRENT AFFAIRS नहीं समाप्त होता है, कल फिर मिलेंगे कल के CURRENT AFFAIRS के साथ। वीडियो को भी लाइक करके शेयर कर दीजिएगा और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। और देखिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे सोशल मीडिया की सारी लिंक मिल जाएगी आपको, वहाँ पे क्लिक करके इन सबको ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको यहाँ से भी जीएस और CURRENT AFFAIRS के अपडेट मिलते रहें। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and have a nice day.